Middle Education के एक धमाकेदार वीडियो में आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं टॉपर सीरीज वर्ष 2024, जिसका मुख्य उद्देश्य है आपको वार्षिक परीक्षा में टॉप कराना। लीजिए स्टूडेंट्स, अब आपके सामने हम नेक्स्ट चैप्टर को कवर करने जा रहे हैं, जिस चैप्टर का नाम होगा अध्याय आठ अनुवांशिकता। इसके पहले मैं अध्याय एक से लेकर के आपके सात तक के सारे के सारे चैप्टर्स को बहुत अच्छे से कवर किया है। अगर आपने नहीं देखा तो प्लीज़ जाइए जा कर के ए एस के क्लासेस के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं। एंड मुझे पता है इन लेक्चर को वही स्टूडेंट देखेंगे जो वाकई टॉप करना चाहते हैं, अच्छे नंबर लेकर के आना चाहते हैं। बाकी तो सारे के सारे स्टूडेंट्स पेपर के चक्कर में हैं कि कहीं ना कहीं से पेपर आ जाए, एंड उनको पता है कि आज तक इतने सारे एग्जाम्स हो चुके हैं, पेपर किसी दिन आया नहीं तो आज कहाँ से टपक पड़ेगा, पेपर वायरल नहीं हो रहा, ये सब चीज़ तुमको ही पता है, इसीलिए मैं आपको बेहतरीन तैयारी करा रहा हूँ। तो चलिए अध्याय नंबर आठ अनुवांशिकता से देखेंगे कौन-कौन से क्वेश्चंस देखने को मिलेगा। यहाँ से मात्र चार नंबर का पूछा जाएगा। फिर इसके बाद वाला चैप्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, प्रकाश परावर्तन और अपवर्तन आठ नंबर का। मेरी कोशिश यही रहेगी कि इस वीडियो में मैं अध्याय आठ और नौ को कवर कर दूं, क्योंकि आठ तो छोटा ही है, नौ बड़ा है, तो हमारी कोशिश रहेगी कि इस पंद्रह से बीस मिनट के वीडियो में इन दोनों चैप्टर्स को कवर कर दें। तो चलिए स्टूडेंट सीधे जंप करते हैं हम अनुवांशिकता तरफ, देखते हैं कौन-कौन से क्वेश्चंस बनेंगे एंड क्या होगा इनका सही आंसर। देखिए ये रहा आपका अध्याय आठ अनुवांशिकता। अनुवांशिकता से कौन-कौन से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, तो सिंपल सा एक प्रश्न पूछेगा कि मनुष्य में कितने जोड़ी गुणसूत्र होते हैं, तो मैं बता देता हूँ मनुष्य में तेईस जोड़ी गुणसूत्र होते हैं। ठीक है, चलिए बाकी मेंडल से संबंधित प्रश्न आएगा, वो कौन-कौन से क्वेश्चंस बनेंगे इसको मैं अभी टिक करा देता हूँ। सबसे पहले पता होना चाहिए कि आखिरकार अनुवांशिकता होता क्या है। तो अनुवांशिकता मतलब होता है जीवधारी में पीढ़ी दर पीढ़ी विभिन्न लक्षण जो ट्रांसफर होता है उसे ही अनुवांशिकता कहते हैं, और वही आपका अनुवांशिक लक्षण है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्या कहता है। नेक्स्ट हमारे एग्जाम में आएगा कि मेंडल ने अपने प्रयोग के लिए मटर के पौधे का ही चयन क्यों किया था। तो सिंपल सा रीजन ये था कि मटर का पौधा एक वार्षिक पौधा होता है जिसका जीवन काल बहुत ही कम होता है, और दूसरी बात यह है कि एक कृत्रिम परागण किया जाता है इसमें आसानी से। कृत्रिम परागण मतलब कृत्रिम रूप से परागण मतलब इसका निषेचन करा सकता है और इससे रिजल्ट जो मिलता है उसका अध्ययन किया जा सकता है, इसलिए मेंडल ने मटर के पौधे का ही चयन किया था। आगे देखते हैं प्रभावी लक्षण किसे कहते हैं। तो जब विपरीत लक्षण के जोड़े का क्रॉस करा जाता है तो पहली पीढ़ी में जो लक्षण प्रदर्शित होता है वो प्रभावी लक्षण कहलाता है, मतलब प्रभाव पड़ना किसी के ऊपर। ठीक है, जब क्रॉस कराया, क्रॉस करा करके देखा गया तो पह, जो पहली पीढ़ी का लक्षण था वही दिख रहा था किनमें, नए बच्चों में जो नए संतान की उत्पत्ति हो रही थी, इसे कहते हैं प्रभावी लक्षण। अप्रभावी लक्षण किसे कहते हैं, जब विपरीत लक्षण के जोड़े को क्रॉस कराया गया तो पहली पीढ़ी में जो लक्षण छिपा रहा, छिपा रहा, छिपा रहता है उसे कहते हैं अप्रभावी लक्षण। बस आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इतना इंपॉर्टेंट है।
नेक्स्ट कहता है मेंडल के प्रभाविता का नियम। तो मेंडल ने बताया था किस प्रकार से प्रभावित करते हैं विपरीत जोड़ी के ये लक्षण, ठीक है। मेंडल के पृथक्करण का नियम, तो उसने बताया था कि जब युग्मकों के निर्माण के समय दो एलिलीन जोड़े पृथक हो जाते हैं तो इस तो एक युग्मीन एक ही जोड़ा जाता है, इसे ही पृथक्करण का नियम कहते हैं, ठीक है। एंड मेंडल के स्वतंत्र अव्यूहन का नियम, ये तीनों चीज़ तुमको पता होना चाहिए, प्रभाविता, पृथक्करण और स्वतंत्र अव्यूहन एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट गुणसूत्र। गुणसूत्र के कार्य और महत्व बताइए। तो अनुवांशिक में महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वहन करता है गुणसूत्र, ठीक है। मतलब अगर आपके माता-पिता के जीन्स जैसा है वैसे ही आप में भी देखने को मिलेगा। तो अनुवांशिक, अनुवांशिक मतलब होता है एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में चले आना, इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। शारीरिक संरचना तथा क्रियाशीलता में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, मतलब आपके अगर माता पिता की शारीरिक संरचना जिस प्रकार से है तो जीन का ये भी कार्य होता है कि आपकी भी शारीरिक संरचना ठीक उसी प्रकार से देखने को मिले। एंड तीसरा नंबर है कि गुणसूत्र के प्रति, प्रतिकृति कारण की संतति बनती है, ठीक है। ये तीनों चीज़ आपको अच्छे से प्रिपेयर करना है। नेक्स्ट एग्जाम में आएगा कि मनुष्य में गुणसूत्र की संख्या कितनी होती है और महिला एवं पुरुष की गुणसूत्र की संख्या में इस गुणसूत्र में क्या अंतर है। तो मनुष्य में गुणसूत्र की संख्या तो तेईस होती है, मतलब तेईस जोड़ी होती है, जिसमें से बाईस जोड़ी गुणसूत्र समान होती है, लेकिन अंतिम का जो एक जोड़ा होता है वो लिंग का निर्धारण करता है, ठीक है। महिला का एक्स एक्स और पिता का एक्स और वाई, इनसे मिलकर के और लिंग का निर्धारण होता है। कैसे होता है जरा समझना। ये समझो कि महिला का हो गया और ये हो गया पुरुष का, ठीक। अगर जब निषेचन करते वक्त एक्स और वाई का मिलन होता है तो समझो बच्चा होगा। अगर एक्स एक्स का इसके एक्स का इसके साथ इसका एक्स का इसके साथ मिलन हो गया तो समझो बच्ची होगी। कुछ इस प्रकार से बनता है आपका पूरा पूरा डायग्राम। चलिए आगे बढ़ते हैं। बाकी एग्जाम में एक क्वेश्चन ये देखने को मिल सकता है कि मेंडल के प्रयोग से, प्रयोग से कैसे पता चला कि विभिन्न लक्षण स्वतंत्र रूप से अनु-, वंशानुगत होती हैं, ठीक। तो ये इसे आपको अच्छे से प्रिपेयर करना है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए अब क्वेश्चन कौन सा आएगा कि मानव में बच्चों का लिंग निर्धारण कैसे होता है। ये वही क्वेश्चन हैं, वही ऐसे आंसर लिखेंगे जैसे कि मैंने अभी आपको समझाया है, ठीक। तो इसे अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिएगा प्लीज़। बाकी मैंने समझाया, देख लो डायग्राम भी कुछ वैसे ही बना है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्या कहता है, बस नेक्स्ट हमारा आ गया प्रकाश का परावर्तन। आइए देखते हैं प्रकाश के परावर्तन से कौन-कौन से क्वेश्चंस आएंगे। सबसे पहले पता होना चाहिए कि आखिरकार प्रकाश का परावर्तन होता क्या है, समझना। तो प्रकाश का परावर्तन क्या होता है, ये एक आपका परावर्तक सतह होता है। जब कोई आपतित किरण आती है, ठीक है, प्रकाश के परावर्तन से, मतलब परावर्तक से सतह से टकरा कर वापस उसी माध्यम में जाती है, इसे कहते हैं प्रकाश का परावर्तन। और बीच में होता है अभिलंब। इसके दो नियम हैं। आपतित किरण, परावर्तित किरण व अभिलंब एक ही तल पर स्थित होते हैं। आपतन कोण का मान यहाँ पर जो डिग्री बनता है परावर्तन कोण के मान के बराबर होता है, यहाँ पर जो डिग्री बनता है उसके बराबर होता है। ये होता है उसका नियम। बस इतना आपको प्रिपेयर करना है। अब देखते हैं कौन-कौन से क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाएंगे। पहला नंबर कहता है कि गोलीय दर्पण किसे कहते हैं, ये कितने प्रकार के होते हैं। तो ऐसे दर्पण जिनका जिनका परावर्तक पृष्ठ गोलीय होता है उसे गोलीय दर्पण कहते हैं। ये दो प्रकार के होते हैं, पहला अवतल और दूसरा उत्तल। नेक्स्ट कहता है आवर्धन किसे कहते हैं। तो किसी प्रकाशिकी युक्त द्वारा उत्पन्न आवर्धन वह आपेक्षिक विस्तार है जिसमें से ज्ञात होता है कि उस युक्ति द्वारा प्रतिबिंब, उस युक्ति द्वारा बना प्रतिबिंब बिंब की अपेक्षा कितने गुणा आवर्धित होता है। बस इतना आपको प्रिपेयर करना है। नेक्स्ट आपके एग्जाम में आएगा लेंस की क्षमता से आप क्या समझते हैं, इसका मात्रक लिखिए। तो किसी लेंस द्वारा प्रकाश किरणों का अभिसरण या अपसरण करने की मात्रा को लेंस की क्षमता कहते हैं, इतना आपको ध्यान रखना है। लेंस की क्षमता को डायप्टर में व्यक्त किया जाता है। गॉट it, इतना आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा। नेक्स्ट एग्जाम में क्या आएगा, नेक्स्ट आएगा कि दो मीटर फोकस दूरी वाले अवतल लेंस की क्षमता क्या होगी। तो इसका क्षमता निकालने के लिए सिंपल सा आप कर देंगे क्या, एक बटे एफ, मतलब एफ मतलब लेंस का फोकस दूरी, और भाग दे दोगे तो माइनस जीरो पॉइंट फाइव आंसर आएगा। इस प्रकार से इसको सॉल्व करना है। नेक्स्ट एग्जाम में देखने को मिलेगा कि अवतल दर्पण की मुख्य फोकस दूरी को परिभाषित कीजिए। तो अवतल दर्पण की मुख्य फोकस, ए, मुख्य अक्ष के समांतर आने वाली प्रकाश की किरणें अवतल दर्पण के परावर्तन के पश्चात जिस बिंदु से होकर के जाती है उसे अवतल दर्पण की मुख्य फोकस दूरी कहते हैं। इसे एफ से प्रदर्शित करते हैं। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा कि हम, ए, हम वाहनों, ए, वाहनों में उत्तल दर्पण का उपयोग क्यों करते हैं साइड मिरर के रूप में। ठीक है, ये क्वेश्चन वही पूछा गया है। तो सिंपल सा क्या होता है, उत्तल दर्पण का जो प्रतिबिंब बनता है वो वस्तु से छोटा बनता है और सीधा बनता है, इसलिए गाड़ी के साइड मिरर में उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, बाकी यहाँ से कोई क्वेश्चन नहीं बनेगा, आप इन्हें स्किप कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ से कोई बन रहा है क्या? जी नहीं। नेक्स्ट तीन देख लेना, गोलीय, गोलीय दर्पण के वक्रता केंद्र, फोकस दूरी और गोलीय दर्पण की वक्रता त्रिज्या, इन तीनों को अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिएगा। चलिए साइड करते हैं। जब प्रकाश की किरणें सघन माध्यम से विरल माध्यम प्रवेश करती है तो क्या होता है, ये एग्जाम में देखने को मिलेगा। इसके अलावा एक क्वेश्चन ऐसे आ सकता है कि जब प्रकाश की किरणें विरल से सघन में जाती है तो क्या होता है। ये सघन से विरल लिखा है, इसमें विरल से सघन में जाने पर क्या होता है। तो ध्यान सुन लो, जब प्रकाश की किरणें सघन से विरल माध्यम में जाती है तो अभिलंब की ओर झुकती है, सॉरी सघन से विरल में जाती है तो अभिलंब से दूर हटती है, और जब विरल से सघन में आती है तो अभिलंब की ओर झुकती है। इस चीज़ को ध्यान रखना, ठीक है। हाँ, ये कहता है अवतल दर्पण के दो अनुप्रयोग। अनुप्रयोग मतलब होता है उपयोग। तो अवतल, अवतल दर्पण का उपयोग कहाँ होता है? सबसे पहले दंत चिकित्सक इसका यूज़ करता है और दूसरा दाढ़ी बनाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। ठीक, दो उपयोग पूछा तो दो मैंने बता दिया। चलिए बाकी यहाँ से कोई क्वेश्चन नहीं बनेगा, आप इन्हें स्किप कर सकते हैं बेझिझक।
ठीक है, अब देखते हैं दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण, समतल दर्पण का उपयोग हंड्रेड परसेंटेज एग्जाम में आएगा, तीनों उपयोग अच्छे से कर लेना। ठीक है, बाकी मैंने समझा ही दिया है, बाकी यही सब प्रश्न पूछा गया है। अभिसारी लेंस और अपसारी लेंस किसे कहते हैं, ठीक है, इस चीज़ को ध्यान रखना। तो अभिसारी किसे कहते हैं, तो जो आपका उत्तल लेंस होता है उसे कहते हैं अभिसारी, और जो अवतल होता है उसे कहते हैं अपसारी। ध्यान रखना, अप, ठीक है, अपसारी मतलब अवतल होगा। ठीक है, ए, सिंपल से ये जो पा है ना उसे बा कर दो, और अभिसारी मतलब आपका हो जाएगा उत्तल। ठीक, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। अपसारी तो अवतल और अभिसारी मतलब उत्तल। चलिए, बाकी एग्जाम में यहाँ से कोई क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो, तो आप इन्हें स्किप कर सकती हैं। ओके स्टूडेंट, मैं और चेक कर लेता हूँ। हाँ, आपको देखना है प्रश्न क्रमांक नौ, नौ नंबर अच्छे से देख लेना, एक बार एक नज़र देख लेना, बाकी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट आपको देखना है परावर्तन का नियम क्या कहलाता है, जिसको मैंने अभी डिस्कस किया। एंड फोकस दूरी इतना है और उसकी क्षमता इतनी है, डायप्टर इतनी है, तो लेंस क्या होगा, ठीक, ये पूछा गया। तो परावर्तन का नियम मैंने समझा दिया आपको पहले ही, जब वीडियो स्टार्ट किया तभी बताया है। एंड इसका आंसर, सेकंड वाले का आंसर आपको दिखेगा अतिलघुत्तरीय प्रश्न क्रमांक आठ में। ठीक है, एक क्वेश्चन और देखना है आपको, ये रहा क्वेश्चन नंबर ग्यारह। आयताकार कांच के टुकड़े में प्रकाश के अपवर्तन का आरेख बताना है। ठीक है, हंड्रेड परसेंटेज एग्जाम में देखने को मिलेगा। तो इस प्रकार से लीजिए अध्याय दस तक सॉरी अध्याय नौ तक पूरा पूरा कंप्लीट कर दिया गया है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ साझा जरूर कीजिएगा। पहली बार चैनल को सब्सक्राइब करना। मैं चार सेट में पेपर को कवर किया हूँ, अगर चार सेट के पेपर का वीडियो नहीं देखा तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, देख लेना जा करके। और सुनो, पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना, इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। ओके, जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, जिसमें अध्याय दस के आगे क्वेश्चंस को कवर करेंगे। Okay, bye bye.